दोस्तों नमश्कार आज मैं आप सभी को LD Bajar Fixed Salary Plan के बारे में पूरा Explain करूंगा यह plan क्या है यह plan आपको क्या income दे सकता है और कितनी बड़ी income यहां से हो सकती है उसके बारे में आपको पूरी जनकरी देंगे दोस्तों LD Bajar जो है यहाँ पर जो हम जोइनिंग अमाउंट देते हैं वह मात्र दस रुपे जर लाइफ में हमें एक बार अपने जेब से दस रुपे देना होता है और हम इस बुजनस में चुड़ते हैं दोस्तों यह पंद्रा लेवल का प्लान है कंप्री ने इसको पंद्रा लेवल का प्लान डिजाइन किया है जिसमें फाइफ इंटू फाइफ के मैट्रिक्स में यह आपका प्लान चलता है दोस्तों आपके सामने मैंने पीडिया फाइल भेजी होगी उसमें आप देखेंगे कि दस रुपे के जो प्लान है उसमें दिया हुआ है सारा प्लान वो पंद्रा लेवल त तो दोस्तों आपको एक रिचार्ज का कूपन देती है और आप पूछेंगे कि रिचार्ज का कूपन यूज़ कहा होगा तो सर हमारी वेबसाइड में रिचार्ज कूपन यूज़ करने के लिए हमारी कंपनी के रिचार्ज पोटल है आप वहां से रिचार्ज करेंगे तो बह से आपका पांच रुपे डिड़क्ट होगा कूपन में से यानि 149 में सब पांच कट गया 144 रुपे का पेमेंट कटेगा और आप का रिचाज हो जाएगा अगर आप 10 रुपे एक साथ यूज़ करना चाहते हैं तो 300 के उपर का जो प्लान है 399 वाला वो आप करते तो एक ही बार में वो 10 रुपे आपका यूज़ हो जाएगा दोस्तों ये रहा हमारा कि जो हम 10 रुपे दे रहे हैं उसके बदले में कमपनी हमें क्या देती है तो रिचाज का कूपन देती है मैंने उसके बारे मता दिया कि वो कैसे यूज़ होगा दूसरी चीज़ है कि यहां जो हमारा 15 लेवल का प्लान है सर आप पीडिया फाइल में जब देखेंगे तो पीडिया फाइल में यहां पर दिखाया हुआ है कि 15 लेवल में कमपनी यह जो 10 रुपे वो कैसे डिस्टिब्यूट करती है तो यहां पर एक से लेके 4 लेवल तक 2 22 रुपे वो बारण देती है यारी पहले लेवल में दो रुपे दूसरे लेवल में 24 लेवल में दो रुपे यह टोटल जोड़ेंगे यहां हो terrorists में पचास पैसा यानि 8 और 530 रूपए हो जाते हैं और छटे से लेकर 10 लेजबल तक 20-20 रूपए है यानि però यह है तो साड़े खोघ नो रूपए हो जते ही गयारा लेज़से 15 लेज़सा हैं तो पचास पैसा ही तोटल साड़े तोटल यह 10 रुपय आपके 15 डिस्ट्रिवूर जाते कंपनी एक पैसा भी अपने पास नहीं रखती कंपनी यह जो है कमीशन तो कहां से पाती एक सवाल उड़ता है कि जब कंपनी सारा पैसा बार दे लिए तो कंपनी पा कहां से रही है तो सर आप जो यहां कम लिए इस प्रकार आप तो आपके फॉर्सट लेवल में आता है आपले आप के लेवल पे दिखा रहा रहा है पाँश land लोगों को जोड़ते जब यह पांच बंदे जब पांच पांच करते तो 25 होते हैं तो तीसरे लेवल पे 125 होते और चौते लेवल पे 625 होते हैं ऐसे करते हुए यह संख्याब धीरे-धीरे बहुत बड़ी हो जाती है ठीक है अब दोस्तों यहां पर जो हमें कम्पनी इंकम दे रही है 15डा लेुबल तक यहां पर आप आप देखींगे चुकि यहां पर सैलरी की बात है 15ड़ तक मंतली सेलरी जो है कंपनी देती है और वो सेलरी कैसे है मैं आपको आगे बताऊंगा अगर हम यहाँ पर एक बार यह सारे लेवल पार कर गए तो पूरी लेवल में जितनी संखे बताया उस इंकम के अनुसार आप महिने में यहाँ पर 381 करोड मातर एक बर 10 रुपे से जुड़कर आप 381 करोड रुपे कमा सकते हैं जी हाँ दोस्तों 381 करोड आप सिर्व इस मातर 10 रुपे में आज की डेट में 10 रुपे में सर कोई भी चीज नहीं मिलती सही माइने में कहें तो 10 रुपे में आपको आज अगर आप cigarette use करते हैं या कुछ भी ऐसी चीज आप जो अच्छी चीज अगर लेना चाहें एक अच्छी biscuit आपको 10 रुपए में नहीं मिलेगी ठीक है और अगर आपको एक business मिल रहा है इतनी बड़ी कमाई का अगर source मिल रहा हो भी 10 रुपए तो आप शायद मना नहीं करेंगे दोस्तों ये प्लान जिसके पास चला जाएगा वो कितना भी कुछ भी कहना सर लेकिन वो 10 रुपए निकाल के आपको जरूर देगा कि भाई मेरी आइडी लगा दो ठीक है अब आते हैं कि मेरे साथ इस प्लान में क्या ताजू वाली चीज हुई कई लोग ऐसा दिमाग में सोच रहे होंगे कि मैं तो यार बहुत जादा आइडी लगाएगा तीक है ज्समय लगा रहा हूद आप ताजूब खाएंगे कि मैंने एक दिन में मतलब जैजूब गाएंगे कि नहीं घ्राइंगे भी है मुझे नहीं मुझे नहीं पता मतलब गल्क जनरल में आदमी दो चार लोगों को जोड़ पाता है इससे जएधा तो मैंने सोचा कि चलो यह 12 के 12 मेरे फ्रंट लाइन बन गया हूंगे यानि मेरे फर्स्ट लेवल पर आ गया हूंगे लेकिन जब मैंने अपनी आईडी खोल के देखी तो मुझे एक्चुल प्लान ये समझ में आया कि जो मैं सोचा उसके जस्ट उल्टा है लेकिन जो है वो ब माची बंदे आए जो शुरुवात के बंदे थे बाकी मेरा छटमा वेक्ति वह कहां गया जो मेरे फर्स्ट लेवल पर जो पहला वेक्ति जैसे विकाश जी है विकाश जी उनका नाम है उन्होंने अभी बताया कि सर मैं दो तीन वेस्तर होंगा मैं अभी कुछ नहीं कर अब उनके डिरेक्ट में लग गए है यानि उनका फर्स्ट लेवल पूरा हो गया और उनके फर्स्ट लेवल में जो बंदे आए वो मेरे लिए फूश्र Х he जैवा सारी एड़ी ती मेरे डिरिक्ट लेकिन लगी कहां उनके नीचे अब मेरा जो 5 तो मेरे डिरेक्ट में पांच उनके में 10 बंद्य ये हो गए 2 आइडी कहां गई एक बल्देव जी सब्सक्राइब जी नीचे जोइन हुए और वो से के इस वह उनके नीचे चले गए यानी उनका भी फ़र्स लेबल कंप्लीट हो गया वो बड़ा excitement में हुए विकाश जी भी बड़ा excitement में हुए कि सर यह तो बड़ा गजब हो गया मेरा फर्स्ट लेवल पूरा हो गया ठीक है लेकिन विकाश जी को जब यह मालुम चला कि यह 15 लेवल तक सब बात करने मत आना पहली चीज कि उपर से अईडी आई सबके नीचे नहीं आई टीक है आप अगर खुद कर सकते हो तो करना नहीं कर सकते हो तो किसी के बड़ान केता है अगर आप दो डेरे करते हो तो आपको पांच लेवल तक की इंकम के लिए अगर यह जब हो अगर आप साथ डिरेक्ट करते हो तो आप 10 लेवल के लिए अगर आप 10 डिरेक्ट करते हो तो 15 लेवल के लिए अब सब्पोच करो आपका बिजनस 5 लेवल तक चला गया लेकिन आपने एक भी डिरेक्ट नहीं किया तो सर आपका income pending रहेगा आपकी ID में दिखाई तो देगा लेकिन आप उसको withdrawal नहीं कर पाऊगे जब तक आप 2 direct नहीं कर पाऊगे 2 direct कर दिये तो 5 level तक की उसमें जो भी इंकम हुई होगी आपकी उसको आप withdrawal कर सकते हैं तेक हैं अगर आपने 7 direct कर दिया तो आपका जो है 10 level तक की जो भी इंकम हुई होगी आप उसको withdrawal कर सकते हैं अगर आपने 10 direct कर दिया तो आप 15 level तक की income को निकाल सकते हैं कहीं न कहीं सर जो आदमी 10 direct करेगा 15 level की income के लिए तो यहां जो प्लान कहता है कि हर आदमी को अपने 5 करने हैं आपने 10 कर दिया तो कहीं न कहीं एक दूसरे की मदद भी होगी क्योंकि वह 5 ID किसी ना किसी के नीचे जाएगी तो यह प्लान में मेरे हिसाब से किसी के नीचे ऐसा नहीं है कि ID नहीं पहुचेगा वक्त लगेगा लेकिन पहुचेगा जुरूर और हर आदमी पैसा कमाएगा सपोच करिए विकास जी अपने डिरेक्ट में कभी भी ID अक्टिवेट नहीं करते तो उनकी में वह पैसे पड़े रहेंगे और वह जिज दिन अपने डाउन में वह डिरेक्ट कर दिंगे उनको वह पैसे निकालने के लिए वह हो जाएंगे अब दोस्तों आते हैं यहां पर सबसी कि विड्रॉल क्या है कब है और कितना विड्रॉल होता है तो विड्रॉल हमारे वहां डेली ऑर अन्रेड रुपीज है आप यहां पर जैसे आप चाहएगा अ आपके एकाउंड में इतना पैसा है तो दोस्तों इससे बहतर प्लान आपको दुबारा नहीं मिलेगा अब आते हैं इसमें लास्ट में जो आप पिक्चर देख रहे यहां पर लिखा हुआ है कि डेली इंकम और मंथली इंकम चुकिए यहां सेलरी की बात हो रही है तो दोस्त त्वहां में जितने लोग हैं उनको एक मईने हो गए है अब एक महिने बाद माहण रही है और ले जार रुपनी अर्दीन काते हैं Always आपको समझाया कि सो रुपया आप कमा रहे हैं या पांसो कमा रहे हैं हजार कमा रहे हैं या एक लाग कमा रहे हो आपकी कमाई से दस रुपया कटेगा और यह आपकी डाउन में जिनका कटेगा तो वहां से अब आप भी senior में आते हो तो वहां से आपको भी आना है तो यही यहां पर दिखाए है कि daily income आपको जो आपकी तीम से कटता है तो आपको कितना आता है यहां देखेंगे लिखा हुआ पांच के मैट्रिक्स का केवल अगर चार लेवल तक आपने फालो कर लिए तो पंदरह सो साथ रुपए आपको डेली आएगा अगर महीने की बात करें तो अचावन सो महीने की बात करें तो आप्टावन हजार दो सो रुपए आपको मंतली इंकम तो दोस्तों आप अपनी जिंदगी का बहुत बड़ा करवट ले सकते हैं मैंने पूरा प्लान आपको इसमें बता दिया है किसी परकर का डाउट नहीं है अगर इस कंपनी को एक सवाल आएगा मारे नहीं यार दस रुपए में फुराड हो जाएगा यह हो जाएगा वो जा है कि दस रुपए में कुछ नहीं मिलता अगर एस कंपनी को ाक्नम को किसी इतना यह चोड़ा करनी हो झाल कि कि Kirill means पांसो हजार रुपय दो हजार का फ्लान रगता है लेकिन यह कंपणी सर पहले देखिए कि आपको दस रुपय में रिचाज का कुपन दे रही है कोई बहुत सारे लोग मिलेंगे कि भाई दस रुपय में को क्या मिल रहा है तो पोड़क आप ऐसे दिखा सकते हैं कि हमको यह मिला दूसी चीज दस कि 10 रुपय सर पूरा पंदर लेवल में कंपणी बाढ़ दे रही है कि यह कंपणी आपका लेकर भाग क्या रही है लेकर जायेगी क्या दस रुपय में क्या लेकर जाएगी शर दस रुपय में इसाथ कौन सा बिजनस है जो आपको लग पति बना दे अगर कोई नहीं है सर तो इस बिजनस को आग बंद करके करिए गरेंटी है आप यहां सर बहुत बड़ा पैसा कमाएंगे कंपनी भी दाबा करती है इस दिपावली तक मैं करोड़ पती पैदा कर दूँगा अरे मैं कहता हूँ दिपावली नहीं सर इस साल के लास तक भी अगर करोड़ पती पैदा हो जाए तो भी कोई कभी नहीं है सर बहुत बड़ी इंकम होने वाली है तो अभी भी सर खबरदार हो जाएए होश्यार हो जाएए एल्डी बजार जो प्लान है आपको बहुत बड़ा पैसा देने वाला है ठीक है ओके थेंक्यू